Hello everyone and welcome to educaptain. So यार क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स हमारे जिस दिन से खत्म होते हैं ना, उसी दिन से बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स, बहुत सारे वीडियोस हमारे सामने आनी शुरू हो जाती है कि अब आपको CUET आगे देना है, जो कि बात बिल्कुल ठीक भी है क्योंकि बिना उसके किसी भी कॉलेज के अंदर एडमिशन मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बट अगर मैं चीज़ों को एज अ ह्यूमन बीइंग देखता हूँ या अगर मैं एज अ स्टूडेंट चीज़ों को सोचता हूँ तो यार हम मशीन नहीं है कि बस स्विच ऑन किया और धड़ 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 चीज़ें जो बननी शुरू हो गई है। यार हमें जो है चीज़ों को रीस्टार्ट करने के अंदर थोड़ा सा समय लगता है। हमारे मन के अंदर बचपन से ही बोर्ड एग्जाम का बहुत बड़ा प्रेशर डाला जाता है और जिस दिन वो बोर्ड एग्जाम खत्म होता है ना तो एज अ ह्यूमन बीइंग हम रिलैक्सिंग मोड के अंदर आते हैं। और बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि हाँ जी, जो कि एक या दो दिन के अंदर वापस से फ्रेश हो जाते हैं और रीस्टार्ट कर देते हैं। बट कुछ बच्चे जो है मेरी तरह भी होते हैं जिनको थोड़ा सा लंबे समय लग जाता है भाई अपनी चीज़ों को वापस से स्टार्ट करने में। और यहाँ पे बहुत से बच्चे हैं अभी भी मेरे पास जिन्होंने CUET अभी स्टार्ट नहीं किया। बट मैं आप लोगों को एक बात कह देना चाहता हूँ बिल्कुल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कि अब ना एक ऐसी सेंसिटिव लाइन पे अगर आप खड़े हो कि अगर आपने और कुछ दिन वेस्ट किए ना तो चीजें बहुत सारी आपके हाथ से निकल जाएगी। और यस, ये बात बिल्कुल ट्रू है कि अगले 30 दिन के अंदर जो है वो CUET को बहुत फोड़ा जा सकता है, बहुत तरीके से उसके अंदर नंबर निकाले जा सकते हैं, हंड्रेड, हंड्रेड परसेंटाइल्स भी जो है निकाली जा सकती है। मैं किस आधार पे ये बात कह रहा हूं, मैं हर साल जो भी बात आप लोगों को कहता हूं ना किसी ना किसी आधार पे कह रहा होता हूं। मेरे पास बहुत से बच्चों के ऐसे एग्जाम्पल्स रहे हैं जिन्होंने लास्ट 30 दिन के अंदर, लास्ट 33 डेज के अंदर, 35 डेज के अंदर अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की है और वो आज अपने ड्रीम कॉलेज के अंदर बैठे हैं। फर्क पता है कहां आता है? फर्क आता है कि आपको प्रैक्टिकली इसको देखना पड़ेगा। यार ये CUET का एग्जाम है, ये IIT JEE का एग्जाम नहीं है कि इसके लिए 2 साल की मेहनत चाहिए, 1 साल की मेहनत चाहिए। आपको यहां पर अगर तुम CUET का पेपर उठा के देखोगे ना, बात पता है क्या है, बेचा जा रहा है आपको सीधा सीधा डर, आपके मन के अंदर डर बिठाया जा रहा है इसके नाम का। भाई कुछ हलवा पेपर है ये, इसके अंदर कुछ नहीं आता, बहुत simple to the point questions आते हैं। बट वही है, रिलेवेंसी मैटर करती है। आपको रिलेवेंसी जो है वो रखनी है, आपको रिलेवेंट पढ़ाई करनी है, आपको रिलेवेंसी की तरफ नहीं भागना होता। यहां पर अगर मैं आप लोगों को बहुत प्रैक्टिकली समझाना चाहूँ ना कि एक 30 दिन की प्रैक्टिकल अप्रोच क्या होगी, यहां पे बच्चों को जो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, बच्चे आप जीटी और वर्सेस आपका जो डोमेन है, इसके अंदर आपको प्रॉपर क्लैरिटी ले लेनी चाहिए। मेरे भाई, आप में से बहुत से बच्चे जिनका डोमेन अगर अभी क्लियर नहीं है, आपको लगता है कि क्लास ट्वेल्थ के अंदर मैंने उतनी मेहनत नहीं करी, तो आप जीटी का सपना देखना छोड़ दो, उस कोर्स की तरफ मत देखो जो कि आपको CUET के अंदर जनरल टेस्ट मांग रहा है, क्योंकि यही आप अभी स्ट्रगल कर रहे हो बहुत ज्यादा, समझ रहे हो। एक 30 दिन के अंदर हमें बहुत प्रैक्टिकली होकर चलना पड़ेगा, ऐसी अप्रोच के साथ चलोगे तो नहीं हो पाएगा। अगर आपको लगता है कि क्लास ट्वेल्थ के अंदर मेरे बोर्ड एग्जाम्स ऐसे थे कि हाँ भाई मेरे बोर्ड एग्जाम के अंदर जो है 80-85% मार्क्स जो है वो बन जाएंगे, मेरी तैयारी ठीक है, मुझे खुद को ब्रशअप करने की जरूरत है, तो तो फिर आप जनरल टेस्ट को जरूर ऑप्ट करना, नहीं तो इन दोनों के बीच में एक बैलेंस बनाना आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी होगा, क्योंकि ये जो जनरल टेस्ट है ना बेटा, ये एक नई दुनिया है, ये एक नए सब्जेक्ट है, आप इसको बिल्कुल नए तरीके से पढ़ रहे होगे, जो कि अगले तीस दिन के अंदर अगर आप इन दोनों को लेके चलते हो कि भाई ये भी मुझे डोमेन स्क्रैच से पढ़ना है, मुझे जनरल टेस्ट भी स्क्रैच से पढ़ना है, तो मुश्किलें आएंगी, नहीं बन पाएंगी चीजें। भाई आप लोगों को प्रैक्टिकल होकर सोचना है। यहाँ पे अगर आपको लगता है कि भाई उन्नीस बीस की मेरे अंदर कमी है, ठीक है, वो बहुत से बच्चों के अंदर होती है, टॉपर्स के अंदर भी कमी होती है, आप मॉक टेस्ट लगाओ, आपका बेड़ा पार हो जाएगा डोमेन के अंदर। तो दिन के अंदर अगर आप डोमेन ले भी रहे हो, तीन डोमेन चार डोमेन, मैक्सिमम आपको दो घंटे लगना चाहिए चीजें प्रैक्टिस करने में। कुछ ऐसे नए कॉन्सेप्ट है, कुछ ऐसी चीजें जो कि आपको बहुत स्क्रैच लेवल से सीखनी पड़ेगी, या हो सकता है कि एक आधा दो तीन चैप्टर ऐसे हो जो कि आपको वापस से स्क्रैच लेवल से सीखने, वो चीज अंडरस्टैंडेबल है, वो चीज मैनेज हो जाएगी इसके अंदर। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि जनरल टेस्ट में स्क्रैच से पढ़ूंगा, मैं डोमेन स्क्रैच से पढ़ूंगा, not possible, not possible भाई, ये चीज नहीं है प्रैक्टिकली POSSIBLE. मैं आप लोगों को वही बात बताऊंगा जो कि प्रैक्टिकली POSSIBLE है। तो इन दोनों के बीच में जो है वो बैलेंस आउट आपको करना पड़ेगा। और आपके दिमाग के अंदर ये जितने भी ताले खुले हुए हैं कि बहुत सारा सिलेबस है, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मुझे ये भी करना है, मुझे वो भी करना है, सारे तालों को जो है बंद कर दो मेरे भाई। सिर्फ एक ताला खोलना है आपको अपने दिमाग के अंदर कि भाई अगले तीस दिन जो है मुझे आठ से दस घंटे पढ़ाई करनी है, और ये वक्त की डिमांड है मेरे भाई, ये इस एग्जाम की डिमांड है मेरे भाई। आठ से दस घंटे अगले तीस दिन अगर आपने कंसिस्टेंसी से पढ़ लिए ना, आप अपने ड्रीम कॉलेज में पहुंच रहे होगे, ये मैं वादा कर रहा हूं आप लोगों से। बहुत से बच्चे पहुंचते हैं, समझ रहे हो। तो ये प्रैक्टिकल अप्रोच से आप लोगों को चलना पड़ेगा। अब उसके बाद देखो, मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं प्रॉपर थर्टी डेज का एक टाइम टेबल जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा, जिसके अंदर आपको इंग्लिश कैसे पढ़नी है, आपको मैथ्स कैसे पढ़ना है, आपको जो है क्या कहते हैं आपका जनरल टेस्ट भी कैसे पढ़ना है, बाकी के डोमेन्स आपको तीस दिन के अंदर कैसे पढ़ना है, Commerce डोमेन की मैं खासकर बात करूंगा, उसकी प्रॉपर एक जो है मैं टाइम टेबल दूंगा आपको, जो है वो लिंक भी दे, दे दूंगा। मुझे कॉमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि आपको थर्टी डेज का टाइम टेबल चाहिए या नहीं चाहिए। तो मेरे भाई ये जो फितूर आपके दिमाग के अंदर है कि सर मैंने जो है बिल्कुल जीरो पढ़ाई करी है, अगले तीस दिन के अंदर चीजें क्लियर होगी या नहीं होगी, हंड्रेड एंड टेन परसेंट अगले तीस दिन के अंदर चीजें क्लियर होती है, बच्चे फोड़ते हैं। पर बात सिर्फ और सिर्फ यही होती है कि हमें पढ़ाई करनी होती है, रिलेवेंट पढ़ाई करनी होती है, हमें स्ट्रक्चर्ड वे के अंदर पढ़ाई करनी होती है, हमें बहुत प्रैक्टिकल पढ़ाई करनी होती है। इम्प्रैक्टिकल तरीके से चलोगे तो कभी भी जो है नहीं हो पाएगा, आपको डेली जो है वो चिंताएं आती रहती है। इन दिनों आप में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्हें लग रहा होगा कि सर मैं डेली सोचता हूं कि यार कल से पढ़ूंगा, मैं कल से कर दूंगा, मैं कल से कर दूंगा। मेरे भाई अब आप एक ऐसी सेंसिटिव लाइन पे खड़े हो, एक ऐसे पॉइंट पे खड़े हो कि अगर आपने और ज्यादा आलस किया और ज्यादा प्रोक्रेस्टिनेट किया तो अब आपके हाथ से चीजें बिखरती चली जाएंगी, चीजें छूटती चली जाएंगी, क्योंकि समय अब वाकई ही कम है। और अगले तीस दिन आपने बेस्ट यूटिलाइज कर लिए तो लाइफ की बहुत सारी चीजें सुधर जाएंगी। आप जिंदगी के अंदर आपका फ्रेंड सर्कल कैसा हो रहा होगा, आप किन लोगों के साथ उठ रहे होगे, किन लोगों के साथ बैठ रहे होगे, किस तरीके की आपकी इंटरेक्शन होने वाले वो अगले तीस दिन पे ही डिपेंड करेगा। क्योंकि मैंने देखा है जो बच्चे एक अच्छे कॉलेज के अंदर पहुंच रहा होता है उसका लाइफस्टाइल थोड़ा सा चेंज होता है, लाइफ उसको अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी दे रही होती है। आप अगर एक ड्रीम कॉलेज के अंदर पहुंचे हो, आप एक अच्छे कॉलेज के अंदर पहुंचे हो, नो डाउट आपकी जो शुरुआत होगी वो बाकी बच्चों से दस कदम आगे से स्टार्ट होगी, क्योंकि वो कॉलेज जो है वो आपको वो अपॉर्चुनिटी देगा। यहाँ पे मेरा मतलब ये नहीं है बिल्कुल भी कि कॉलेज में जाते ही आप सारी चीजें छोड़ दोगे और वापस से आपको जो है वो लोग जो है स्पून फीड कर करके चीजें देंगे, नहीं, वहां पर भी अलग स्ट्रगल होगा, वहां पर भी जो है आप लोगों को मेहनत करके आगे बढ़ना है, लेकिन बाकी बच्चों से आप बहुत आगे निकल जाओगे। तो मेरे भाई ये फितूर छोड़ दो, आलस करना अब छोड़ दो, आज से ही बैठ जाओ। ये वीडियो जिस भी मोमेंट पे आपके पास आ रही है यार, एक मतलब थोड़ा सा प्रैक्टिकल होके सोचो, क्या ये सारी चीजें सोचने से अगर आपके जो कंप्यूटर पे आप जिस दिन पेपर दोगे, क्या माउस अपने आप चल के क्लिक थोड़ी हो जाएगा? क्लिक तो आप ही को करना है। अगर ओएमआर शीट पे पेपर हो रहा होगा तो क्या वहां पे सर्कल अपने आप थोड़ी ब्लैक हो जाएंगे? आपको ही पेन पे पेंसिल से करने पड़ेंगे वहां पे। तो मेरे भाई एट लास्ट जब पेपर आपको ही देना है, बाहर में गए भाई, अगर हमारे शेड्यूल के अंदर दस टॉपिक है, हम दस के दस नहीं कर पा रहे, हम पांच कर पा रहे, हम छह कर पा रहे, कोई नहीं, हमने दिल से तो की है पढ़ाई। यहां से दिल से दिमाग से जब पढ़ाई करोगे ना तो ईश्वर अल्लाह आपके साथ खड़े होते हैं और आप लोगों को बहुत वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन से बाहर निकाल के ले जाते हैं। लेकिन अगर आप ये सोचोगे कि मेरे दस टॉपिक नहीं हुए, मैं अगले दिन पढ़ूंगा ही नहीं, तो फिर तो आगे आप जो चार पांच टॉपिक और कर सकते थे आपने तो नुकसान कर लिया। ये सारी चीजें सोचना छोड़ दो और आज से ही मेरे भाई डट कर, बिल्कुल डट कर अपने CUET के लिए पढ़ना जो है वो बिल्कुल शुरू कर दो। कोई बात नहीं, एक दो दिन हमारा टाइम टेबल नहीं फॉलो होगा, चार पांच दिन फॉलो नहीं होगा, कोई बात नहीं ना, नहीं हो रहा, जितना हम कर पा रहे उतना खुद को पुश मारेंगे, बाकी रिजल्ट ईश्वर के हवाले छोड़ देते हैं। I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी वीडियोस हमेशा आप लोगों को बनाता रहूंगा। बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो के अंदर मुझे दीजिएगा इजाजत। Till then bye and take care.